गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, राम राम, केम छो दोस्तों? होप सो गाइस घर होंगे, सुरक्षित होंगे और इस कोरोना के टाइम पर अपने आप को सुरक्षित रखिए, क्योंकि कहीं ना कहीं एग्जाम नजदीक आ चुका है। 26 ऑफ दिसंबर को आपका एग्जाम है, प्रीलिम्स एग्जाम। गाइस अच्छे से दीजिए, अपना प्रिपरेशन जो है वो आप जैसे कर रहे थे उसी तरीके से, बस प्रैक्टिस को ज्यादा करते हुए, हार्डवर्क ज्यादा करते हुए अपने एग्जाम को क्रैक कीजिए, क्योंकि एग्जाम बहुत ही नजदीक है और हमें मेहनत तो ऑब्वियस सी बात है डबल ट्रिपल है ना ज्यादा ही करना पड़ेगा, क्योंकि सिलेक्शन तभी पॉसिबल हो पाएगा, है ना। बाकी लोगों से अगर हमें आगे आना है तो कहीं ना कहीं उनसे मेहनत भी हमें क्या करना पड़ेगा, डबल या ट्रिपल करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें आज की वीडियो, तो आज की वीडियो हम जो आपके एनिमल के इंपॉर्टेंट डिजीज, क्योंकि अगर पिछले कुछ एग्जाम को एनालिसिस किया जाए तो उन एग्जाम्स में आपको पता होगा कि एनिमल डिजीज के रिगार्डिंग बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, और खासकर एनिमल डिजीज के उनके जो सिम्टम्स होते हैं उनसे क्वेश्चंस आते हैं या फिर आपके वैक्सीनेशन से क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि यहाँ पर जो एनिमल के डिजीज हैं उन एनिमल के डिजीज को अच्छे से डिस्कस कीजिए और उनको आपका जो सिम्टम्स हैं उन पॉइंट्स को बड़े अच्छे से तरीके से रख लेना, ताकि आपके एग्जाम्स में, क्योंकि वही पॉइंट होते हैं जो आपके एग्जाम्स में मोस्टली पूछे जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर आपके वैक्सीनेशन की, तो वहां से भी क्वेश्चंस आते हैं। आज की वीडियो हम केवल डिजीज के सिम्टम्स को ही डिस्कस करेंगे, उनके जो कंट्रोल मेजर की बात करें और उनके वैक्सीनेशन की बात करें तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम केवल क्या कवर करेंगे, उसके इंपॉर्टेंट सिम्टम्स को, ठीक है, और खासकर जो इंपॉर्टेंट डिजीज जो कि पीछे कई एग्जाम्स में आ चुके हैं। लेकिन गाइज आपका वीडियो स्टार्ट करने से पहले, डिजीज को डिस्कस करने से पहले आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताना चाहता हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। देखिए गाइज, आप मेंस के लिए भी प्रिपरेशन साथ में कर रहे होंगे, डेली प्रैक्टिस भी कर रहे होंगे, तो आपको पता है जैसा कि हमारा AgriMentors का जो पब्लिक चैनल था वो ऑलरेडी अवेलेबल था, उसका डिस्क्रिप्शन लिंक जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है डिस्क्रिप्शन के अंदर आपका लिंक दिया गया है, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। उसी के साथ गाइज अब हम एक आपका AgriMentor Discussion group लेके आए हैं। उस ग्रुप के अंदर हम डेली आपको क्विज प्रोवाइड करवाते हैं और उन क्विज की अगर हम बात करें तो उन क्विजेस के लास्ट में जैसे ही क्विज आपका एंड होता है उसके एंड में हम आपको एक रिजल्ट प्रोवाइड करवाते हैं और उसी रिजल्ट के बिहाफ पर हम थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को देखेंगे कि इन सभी क्विजेस के अंदर इतने दिनों के अंदर जो आपके फर्स्ट थ्री स्टूडेंट थे उन फर्स्ट थ्री स्टूडेंट को हम AgriMentors की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट आपका फ्री टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करवाएंगे। सो गाइज आप उस टेस्ट सीरीज को अगर ग्रैब करना चाहते हैं तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि इसके साथ साथ हम केवल आपका केवल क्विज ही नहीं, इसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी इसके साथ में हम लेके आते रहते हैं। सो गाइज इसके साथ डेटा भी आपको वहां प्रोवाइड करवाया जाएगा। होप सो आप समझ गए होंगे, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, आप वहां जाके उसको ज्वाइन कीजिए। तो ज्यादा आपका समय ना लेते हुए हम डिजीजेस को डिस्कस करते हैं। चलिए,
सबसे पहले एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स की अगर हम बात करते हैं तो आपको पता होगा ये मेनली कैटल के अंदर एक हाईली इन्फेक्शियस डिजीज होता है। ये आपका एक बैक्टीरिया है बेसिलस एंथ्रेसिस, इस बैक्टीरिया के द्वारा ये डिजीज कोज होता है और इस डिजीज के अंदर आपका अल्टीमेटली एनिमल डेथ की तरफ भी चला जाता है।
इसके सिम्टम्स की ओर बढ़ते हैं। इसके सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो इसमें देखो दो या तीन घंटे के अंदर भी कई बार अगर सिम्टम्स सीवियर है, कंडीशन सीवियर है, तो डेथ तक हो सकती है। और क्योंकि एज ए आपको पता है ये आपका टाइम थोड़ा कम लगता है इसमें, है ना, और एनिमल जब एक बार अफेक्टेड हो जाता है तो उसके मुंह से, है ना, या फिर उसके नाक से, उनसे क्या होता है, ब्लडी ब्लड जो होता है वो डिस्चार्ज होता रहता है, ब्लड जो है वो फैलता रहता है, जिससे कहीं ना कहीं एनिमल जो है वो आपका विद इन 24 आवर मिनिमम जो है उसकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर इसके रिगार्डिंग पूछा जा सकता है कि सडन डेथ, दूसरा यहाँ जो ब्रीदिंग में क्या होता है डिफिकल्टी, टेम्परेचर का राइज होना, है ना, और उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो आपका स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड, है ना, वो डिस्चार्ज होता है कहां से, नोज, माउथ और अदर ओपनिंग्स, ठीक है। तो उसका क्या है, कहीं ना कहीं ब्लड जो है वो आपका, आपको पता होना चाहिए मरने के बाद भी, जब एनिमल मर जाता है तो उसके बाद भी 24 आवर्स तक भी आपका जो ब्लड है वो क्लोट नहीं होता, क्योंकि आपको पता होगा शायद कि मरने के बाद अगर एनिमल जो है आपका उसके अंदर या कोई भी अगर आपका लिविंग बीइंग है उसके अंदर मरने के बाद उसका ब्लड क्या होने लगता है, क्लोट हो जाता है। लेकिन इसमें आपका इस डिजीज की वजह से ब्लड के अंदर क्लोट भी नहीं हो पाता आफ्टर द डेथ, है ना। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट आपका क्या होगा, सिम्टम्स होगा। तो सिम्टम्स में आपका जो क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ये आप अगर इसको सिम्टम को कहीं देखते हैं और आपका डिजीज का नाम पूछा गया है, देन उसको आप क्लिक कीजिए कि ये आपका जो है किसकी वजह से होने वाला है या क्या डिजीज है, तो वो आपका एंथ्रेक्स, ठीक है। चलिए प्रिवेंटिव मेजर की बात अगर हम करें तो प्रिवेंटिव मेजर का मतलब है कि आने से पहले, क्योंकि देखो आने के बाद तो बड़ा आ, ये जल्दी अटैक कर लेता है, तो आने से पहले ही इस डिजीज को आप क्या कर सकते हो, अपना जो है रोक सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर बात की जा रही है कि आप रेगुलर एनुअल वैक्सीनेशन दीजिए। वैक्सीनेशन का मतलब होता है आप वैक्सीन यानी कि पहले ही उसको प्रिपेयरली डिजीज के लिए उसके लिए जो है आप क्या दे रहे हो, उसको अपनी तरफ से कुछ ना कुछ वहां पर प्रोवाइड करवा रहे हो, कुछ वैक्सीन जो कि आपकी कहीं ना कहीं हेल्प करेगी, जिससे एनिमल जो है वो आपका डिजीज अगर उसके अंदर आ, आए तो वो आने से पहले ही रुक जाए और वो अटैक ना कर पाए, ठीक है। वैक्सीनेशन की अगर हम बात करें तो वैक्सीनेशन ही एक इंपॉर्टेंट है। और दूसरा आपका जो एनिमल जो मर चुका है उसको कहीं डीपली उसको जो है कहीं या फिर बहुत अलग जाकर उसको जो है दफनाना चाहिए या फिर उसको दबा देना चाहिए, जिससे कि वो बाकी उसका जो कहीं ना कहीं रेजिड्यू है, जो उसका आपका वेस्ट जो आपका बच चुका है वो एनिमल का वेस्ट कहीं कोई और एनिमल जो है वो खा ना ले और उससे जो है वो आपका वायरस स्प्रेड ना हो सके, तो ये आपका सॉरी बैक्टीरिया जो है वो स्प्रेड ना हो सके, इसलिए आपका एंथ्रेक्स जो है वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट डिजीज होते हुए इसको जो है आपको क्या करना चाहिए, आ, सबसे पहले वैक्सीन देना चाहिए। और दूसरा आपका जो है अगर एनिमल को डिजीज हो जाता है और वो अगर उसकी सडन डेथ हो जाती है, देन आपका जो कारकस है यानी कि जो बॉडी है डेड बॉडी, उसे आपका दफनाना एक अलग जगह पर चाहिए। समझ में आया? ठीक है।
अगला डिजीज हमारा है ब्लैक क्वार्टर। ब्लैक क्वार्टर की अगर हम बात करें तो अगेन ये आपका एक बैक्टीरियल डिजीज है और ये आपका क्लोस्ट्रीडियम चोवाई के वजह से होता है। और अगर हम ये क्लोस्ट्रीडियम स्पीसीज अगर हम बात करें तो ये मेनली आपका कैटल के अंदर, बफेलो, शीप, गोट है ना, इन सभी के अंदर ये एक इंपॉर्टेंट डिजीज है। और इसमें कि जैसा आप देख पा रहे हैं मतलब बहुत ही एक्यूट यानी कि मतलब सीवियर कंडीशन के अंदर क्या होता है, आपका इन्फेक्शन हो जाता है। और इन्फेक्शन होने की वजह से एनिमल जो है उसका बॉडी जो है वो कहीं ना कहीं आपका गलना स्टार्ट हो जाता है, सड़ना स्टार्ट हो जाता है। तो देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि फीवर हो जाएगा, एपेटाइट यानी कि भूख नहीं लगेगी उसको, डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा, डलनेस यानी कि वो आपका इतनी एनर्जेटिक नहीं रहेगा, और सस्पेंडेड रूमिनेशन का मतलब है कि वो चारा जो जुगाली करता है वो जुगाली नहीं कर पाएगा, यानी कि रूमिनेशन आपको पता होगा, रूमिनेंट सारे जितने भी रूमिनेंट जो जुगाली करते हैं उनको रूमिनेंट्स बोलते हैं ना। तो रूमिनेशन प्रोसेस होती है क्या, जुगाली, जो आपका एनिमल खाने के बाद उसको जो है रीगर्जिटेशन प्रोसेस के द्वारा उसको जो है पचाने का काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो रैपिड पल्स या फिर जो हार्ट रेट है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, है ना। उसके साथ ब्रीदिंग जो प्रोसेस है वो आपकी डिफिकल्ट हो जाएगी। लेमनेस यानी कि एनिमल जो है वो आपका खड़ा नहीं रह पाएगा अपनी लातों के ऊपर, अपनी टांगों के ऊपर, कमजोरी आ जाएगी, है ना। तो ये चीज बड़ी यहाँ पर क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है। और उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो जो आपका जो भी पार्ट अफेक्ट हुआ है वहां पर स्वेलिंग आ जाएगी और कहीं ना कहीं वहां पर आपका जो पार्ट है वो आपका गलना स्टार्ट हो जाता है। और उसी के साथ अगर हम बात करें तो उसकी विद इन ट्वेल्व टू मतलब सीवियर कंडीशन के अंदर बारह से लेकर अड़तालीस घंटे के अंदर उसकी डेथ भी हो सकती है। सो गाइस एक इंपॉर्टेंट डिजीज है और इंपॉर्टेंट सिम्टम्स सिम्टम्स थे जो हमने अभी स्टडी किए, होप सो आपको समझ में आए होंगे। नेक्स्ट आपका important disease foot and mouth disease, और फुट एंड माउथ डिजीज जो है वो एक आपका वायरल डिजीज है और ये आपका हाईली कम्युनिकेबल डिजीज है। कम्युनिकेबल मीन कि वो आपका एक से दूसरे में ट्रांसफर बहुत जल्दी होता है और खासकर ये क्लोवन फुटेड जो आपके खुर वाले जो एनिमल्स होते हैं उनमें सभी में ही ये इफेक्ट करता है, है ना। और इसकी अगर <clears throat> हम बात करें तो इसके सिम्टम्स जो है मेनली फीवर आना, उसी के साथ सलाइवेशन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर आपका एनिमल में सलाइवा आपको दिख रहा होगा, ये सलाइवा यहाँ पर गिरता रहता है, जैसे एक रोप लाइक है ना, एक रस्सी की तरह धागेनुमा स्ट्रक्चर से आपका जो हैंगिंग करता रहता है माउथ से, है ना। उसी के साथ अगर हम बात करें तो एनिमल में आपका मोस्टली देखा गया है कि वो अपना कमजोर हो जाता है, उसकी बॉडी जो है वो जल्दी से आपका क्या करती है, मतलब अपने आप को खड़ा नहीं रख पाते और मतलब जल्दी से वहां पर क्या होता है सीवियर कंडीशन के अंदर वो गिर जाते हैं, मतलब उनमें एनर्जी इतनी नहीं रहती है। और उसी के साथ ये आपका ज्यादातर क्रॉस ब्रीड जो एनिमल्स होते हैं उनमें बहुत ज्यादा देखा जाता है। समझ में आया? तो होप सो ये आपको यहाँ पर समझ में आया होगा। नेक्स्ट आपका डिजीज है रिंडरपेस्ट, और रिंडरपेस्ट अगेन आपका क्या है बेटा जी, एक वायरल डिजीज है। और वायरल डिजीज और ये भी आपका क्या करेगा, क्लोन फुटेड जो एनिमल्स होते हैं खासकर जैसे कि cattle, buffalo, sheep, goat, pigs, है ना, इनको और खासकर वाइल्ड रूमिनेंट्स को क्या करता है, इफेक्ट करने का काम करता है। तो इसमें ये देखिए, ये आपको सिम्टम्स दिख रहे होंगे और उसी के साथ ये देखिए इसके अंदर क्या क्या हो सकता है, टेम्परेचर जो है वो राइज होता है, लैक्रिमेशन और रेडनेस ऑफ आई, यानी कि देखो आपका जो आईज होती है उनके अंदर ये देखिए कि आपका फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर जो है बहता रहता है, साथ में आंखें जो होती है वो लाल हो जाती है और मुंह जो आपका माउथ होता है उसमें आपको पता होगा फॉल ऑर्डर आता रहता है, ठीक है। ये देखिए अभी आपको दिखाया था, एक बार दोबारा देख सकते हैं। तो ये देखिए ये आपका मतलब माउथ में अगर एक बार है तो ये कहीं ना कहीं फॉल ऑर्डर आता रहेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। उसी के साथ अगर हम बात करें तो आपका लिप, आपका जो ये उसके जो वो जो इनसाइड जो कंडीशंस होती है, ये देखिए यहाँ पर है ना, वहां लिप के इनसाइड्स में क्या हो जाता है, वो आपका गलना स्टार्ट हो जाता है। और उसी के साथ अगर हम बात करें तो म्यूकस जो होता है वो आपका जो है गिरता रहता है वहां पर। और उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो ब्लडी म्यूकस भी वहां पर आ सकता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम है जो कि आपका देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये भी एक इंपॉर्टेंट डिजीज है, तो प्लीज इसके सिम्टम्स को याद रखना, कई बार सिम्टम्स से एज इट इज आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट आपका मैस्टाइटिस। देखिए गाइस, मैस्टाइटिस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज है, क्योंकि अगर इसकी हम बात करते हैं तो डेयरी कैटल्स के अंदर ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट आपका डिजीज माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि आपको पता होना चाहिए, अगर मैस्टाइटिस की बात करते हैं तो मैस्टाइटिस के अंदर आपका जो मेनली इसके अंदर कोई एक तो पर्टिकुलरली आप ये नहीं बोल सकते कि ये किसी ऑर्गेनिज्म की वजह से ही होगा या फिर किसी और, है ना, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है एक्चुअली के अंदर मैस्टाइटिस प्रोसेस के अंदर आपका मेनली जो आपके टीट्स होते हैं उनमें स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। तो आपके टीट्स में स्वेलिंग किसकी वजह से आती है, क्योंकि कई बार क्या होता है आपका बैक्टीरिया वगैरह जो आपके टीट्स के ओपनिंग होते हैं उनमें से एंटर कर जाते हैं और वहां पर जाकर वो जो है स्वेलिंग मतलब एक प्रकार से ग्रोथ करना स्टार्ट कर देते हैं। और जब उनकी ग्रोथ ज्यादा बढ़ जाती है, वो एकदम से अल्टीमेटली जब ग्रोथ ज्यादा हो जाती है तो उस केस में क्या होता है, ये आपके जो टीट्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, आपके खराब हो जाएंगे, कहीं ना कहीं उनके अंदर स्वेलिंग आ जाएगी और जो है एक कैटल को बहुत ही ज्यादा पेन जो होता है वो यहाँ पर सहन करना पड़ता है। और उसी के साथ साथ ये आपका एक मोस्टली एनिमल जो होते हैं वो दूध देना भी बाद में बंद कर देते हैं। तो एक प्रकार से ये एनिमल आपका डेयरी जो कैटल्स हैं उनके लिए बड़ा ही एक आप कह सकते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण डिजीज है और बहुत ही नुकसानदायक डिजीज है, क्योंकि इससे मतलब आपका एनिमल जो है वो एक प्रकार से कंप्लीटली आप कह सकते हो कि अगर ज्यादा लॉन्ग टाइम तक ये डिजीज रहता है तो वो दूध देना भी बंद कर देता है, जिससे कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा नुकसान झेलना पड़ता है ना। तो ये आपका डिजीज, क्योंकि बाकी के अंदर हम क्या कर रहे हैं कहीं ना कहीं कंट्रोल भी कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर कंट्रोल आपका करेंगे अगर लॉन्ग टाइम तक रहता है तो बाद में एनिमल दूध देना बंद कर देगा, तो जो मतलब बड़ी डिफिकल्टी हो जाती है इसके, इसके अंदर, है ना। तो आपका मेनली किसकी वजह से, बैक्टीरिया के इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, या फिर आपका जब, और खासकर इसको कंट्रोल करने के लिए मेनली हमें क्या करना पड़ेगा, टीट्स वगैरह जो फिर, या फिर जहां एनिमल को रखते हैं उनकी साफ सफाई करनी पड़ेगी, है ना। और खासकर जो आपके डेयरी यानी कि जो मिल्किंग एनिमल्स हैं उनके जो टीट्स हैं उनको साफ करना चाहिए और उनको अच्छी जगह पर रखना चाहिए, साफ सफाई की जगह पर, है ना, ताकि कोई बैक्टीरिया वगैरह या फिर कोई बाकी और ऑर्गेनिज्म या फिर कोई और वजह से वहां पर खासकर अगर कोई आ, कट लग जाता है तो उस कट को भी हमें साफ करना चाहिए ताकि कोई एनिमल वगैरह सॉरी जो आपका माइक्रोऑर्गेनिज्म वगैरह वो एंटर ना कर सके, ठीक है। तो इसके लिए ही ये हमारा जो मैस्टाइटिस है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है डिजीज। इस, इसके रिगार्डिंग तो आपको पता होगा, कई बार आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। होप सो गाइस ये आपको डिजीज जो है वो आपको समझ में आए होंगे, ठीक है। और आगे हम इंपॉर्टेंट डिजीज के साथ और नेक्स्ट उनके अगर हम बात करें तो उनका वैक्सीनेशन जो है उस वैक्सीनेशन शेड्यूल के रिगार्डिंग उन सभी को डिस्कस करते हुए नेक्स्ट वीडियोस को आपके सामने लेके आएंगे। और आगे हम जो है फरवरी बैच से फरवरी के अंदर एक चार फरवरी से नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं। जो भी बच्चे उसमें रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं करवा सकते हैं। अभी रिसेंट में आपके लिए डिस्काउंट ऑफर अवेलेबल है और आपका ये ऑफर 25 ऑफ दिसंबर के बाद किसी को भी ऑफर नहीं प्रोवाइड करवाया जाएगा। जो भी स्टूडेंट इसमें एडमिशन करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, वो अभी रजिस्टर करवा सकते हैं। बाकी गाइज अगर किसी को भी कोई क्वेरी है, आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, वहां से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और जिन बच्चों को अभी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट है मेंस के, तो वो गाइज प्रैक्टिस के लिए अपने आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर यहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल के लिंक दिए गए हैं, उन टेलीग्राम चैनल के लिंक को ज्वाइन कीजिए और अपने उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए जो हम डेली आपको क्विज फॉर्म में देते हैं। आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा, आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस आएंगे, है ना। और जहां भी आपको डाउट लगता है, मोस्ट वेलकम गाइज, कभी भी आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। So guys thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। Thank you, thank you so much.